तो नमस्ते दोस्तों मैं हुआ है और आप सभी का मेरे चनल में वह बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों तो आज हम बात करने वाले है कि एक दिन में इंग्लिस कैसे सीखते हैं तो मैं आज आपको बताऊंगा इंग्लिस सीखी जाती है अगर आपके पास 90% positivity हो और 10% negativity हो तो व आपको पता ही चल जाएंगा ठीक है दोस्तों तो जैसे कि अपने मेरा समने देखा ही है एक दिन में सीखे कैसे जाती हो तो बिल्कुल सीखे जाते है और वो कैसे मैंको समने बतांगा आज मैं आपको जादा टाइम नहीं लोंगा और यह वीडियो अगर आपने शुरु से आपको कुछ भी समझ में आएगा तो प्लीज आपको ये वीडियो स्किप ना किजिए शुरू से अंतक देखेगा ज्यादा टाइम तो नहीं लेने वाला हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो वीडियो है ठीक है तो दोस्तों आज जो मैं बताऊंगा ये तरीका बहु तो उसके लिए मैंने ये तरीका अपनाया है और मैं आज आपकी साथ शेयर करने वाला हूँ इसमें थोड़ा बहुत मेरा experience भी है और मैंने बहुत कुछ सीखा है इसके तरफ से तो ठीक है जोस्तों तो मैं आपको बताता हूं कि एक दिन में इंग्लिश सीखते कैसे इसको दूसरे तरीके से बताता हूं दूसरा तरीका मतलब कैसा कि आज हम एक recipe बनाएंगे ठीक है एक recipe कुक करेंगी एक डिश बनाएंगे एक सबजी बनाएंगे और सबजी का नाम होगा कि भाई how to learn English in just one day ठीक है तो चलो देखते हैं तो अगर आप कुछ डिश बना रहे हो कुछ इंग्रेडेंस तो लगेंगे भई कुछ सामघरी तो लगेंगी तो उचसी सामघरी के नाम बताता हूं तो कुछ स्किल्स तो टूब इस सके लगेंगे और कुछ मेसलिय ध् Image जएट गोर्ष ... घिर नाम है इंग्ली बताता हूं उग गुगल ट्रांसलेट और औक्सप इसको मानता हूं इसको बहुते हैं जिसको बोलते हैं ऑब्जरवेशन सेकंड पॉइंट इस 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 अब खुछ से बात करिए ठीक है दोस्तों तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा इसको मिक्स करके पकाते कैसे है ठीक है तो इसको पकाते कैसे हो चलो बताता हूँ तो क्याकर न है अपना जो रीडिंग स्कील है उसको बहुत डेवलब कर लेना चैने सी अच्छेुद कर वेख । reading आती है, I mean rapid reading बोलो, यहने fast पढ़ना, ठीक है, अगर आपको fast पढ़ना आता है, तो आप fast English भी बोल सकते हो, अगर आप fast पढ़ सकते हो, if you can read rapidly, then you can speak rapidly, right, ठीक है दोस्तों, तो आपको सबसे पहले अपने reading skills जो है, वो पढ़ाई काउशन लिए, उसको develop करना है, अगर आपक थोड़ा लटक लटक के पढ़ते हो, तो आप please उसके लिए भी क्या करना है, तो आपको बहुत सारे अपने newspapers पढ़ने है, बहुत सारे English books पढ़ने है, बहुत सारे बहुत सारे पढ़ने है, ठीक है, तब जाके आपको वो rapid reading आ सकती है, और उसके बाद में अगर आप पढ़ और सबसे पहले, English सीखने के लिए बहुत सबसे पहले, important जरूरी चीज़े तो इसको कर लेना, ठीक है, तो उसके बाद में आता है, इस apps के बारे में, Google Translate के बारे में, और ये app काम कैसे करता है, अगर आप, simple से बात है, आप किसी से बात करना चाह रहे हो, तो आप बात नही कर देता हूँ, बात करने में, तो मेरी insult हो जाएगी, मेरी बेईज़ती हो जाएगी, उसके सामने के भाई, मुझे कुछी नहीं आती है, तो भाई, सबसे पहले, मैं ये बताना चाहता हूँ आपको, कि आपको जितनी भी आती है, उसको express करे, expose करे, किसी के साथ, जिसको सबसकर आपको जाना है, जो मैंने शुरुवात में बोल दिया है, कि 90% आपको पास positivity है, तो आप कुछ भी support कर सकते हो, तो भाई, सबसे पहले मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा आपको, अगर आप किसी के साथ English में बात करना चाहरे हो, अगर वो expert बंदा है सामने का, ठी कि ये try जो करना ये बात है निए बहुत बड़ी बात है, अगर आप try कर रहे हो, try कर रहे हो, try कर रहे हो, try कर रहे हो, उसके साथ, जो expert है English में, और वो आपको उपर ताने मारते हैं, मारते ही जा रहा है, कि भाई, ये क्या तुटी फूटी English बात कर रहा है, खुद की इंग्लीज बात करना मुझे तो कुछ भी पता नहीं है इंग्लीज के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपकी जो रीडिंग स्किल्स है जैसे मैंने बताए कि वह बहुत पक्की कर लेना है अब जब रीड करते हो तो आपको जो नए ने वर्ड्स आ समगरी में तो अप है जिसका नाम है गूबर ट्रांसलेट ठीक है तो उस गूगल ट्रांसलेट लें जाके वह जो आपने पढ़ा था आ फिट जो रीडिंग बूक में अपने जो पढ़ा था जो रीड कियाए था उसको जाके आपको आप पता अथोरिटी अथोरिटी इंस क आपको आपकी लांग्वेज होगी जो भी आपकी मदाटा होगी जो आप समझ पाओगी जिस लांग्वेज में जैसे हिंदी, मराटी, इंगली, तामिल, तेलगो, गुजराती, बंगाली, वाटेवर, जो भी होगी उसमें जाके आप वापी सेलेक्ट कर जीएगी है और जो ज जाके वापे इंसर्ट कर देजीए इंगलीश कॉलम में इंगलीश कॉलम में इंसर्ट कर देगे उसके बाद उसका ट्रांसलेशन आपको कुछी सेकंडों में, फ्यूल, माइक्रो सेकंडों में आपको मिल जाते है अगर आपका नेट स्पीड जो अच्छा है तो उसका जो अगर आपको अभी कुछ भी नहीं पता था इस वर्ड के बारे में उस वो जो अभी अपने जो वर्ड पढ़ा है ठीक है जो पढ़ा है उसमें अथरोडी लिखा था उसका मीनिंग आपको पता नहीं था वो डायरेक्ट जाके आपसने डाला गूगल आप में उसको उसके ब बोलो कुछ यहाँ पर बोलो कुछ बुक्स में बोलो जब भी आप अथरूटी जो वर्ड पढ़ेंगे तो आपको पट से माइन में आ जाएगा कि अथरूटी का मीनिंग होता है अधिकार ठीक है तो आपको क्या करना है अभी जैसा कोई शो चल रहा है कोई इंटर्वी चल र है अगर कोई बंदा बात कर रहा है तो उसको सुने लिस्निंग के लिए पर बहुत जरूरी होती है उसको सुने वो क्या बात कर रहा है आपके साथ बात कर रहा है तो किसी के साथ भी बात कर रहे लेकिन इंगलीश में बात कर रहा है तो क्या बात कर रहा है उसको आपको सु तो तो दान में आ जाएगा कि उसने क्या बोला था फर एक्सम्बल स्ने बोला तक एम गोई इंट चैनने टॉनाइट मैं आज रात को चैनने जा रहा हूं इसका मेनिंग होता है यह लेकिन आपको इसका मेनिंग नहीं पता है तो आपको क्या करेंगे आपको यह सेंटेंस तो दान में आ गया आपको में लिए उसका मीनिंग क्या होता है ठीक है उसके बाद में इसके तो जो फाइदी बताए तो मैंने आपको तो पता चल गए कि कोई इंटर आएम गूंट चैननाइट नाइट मैं आज रात चैननाई जा रहा हूं कुछ words मिलके एक सेंटेंस बनता है इसा सेंटेंस तो बनाए कि I am going to चैननाई जैसा अभी आपको यह चैननाई यह जो होगया गाव का नाव होगया आपको पता ही गो इंग वो इंग यानने इसका मेनिंग क्या होता है वो जाके आप ड यूज करते हैं यह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पताती जाओंगा यह बेसिक्स है तो आपको सिंपल सी इंग्लिश सीखना है तो यह अच्छा तरीका है Google Translate आपके जरीए उसके बाद में अगर आपको कुछ कोई आदमी बोल रहा है तो उसको समझना कैसे है तो आप वर्ड आपको Google Translate में जाके ट्रांसलेट कर दिना है हरेका मीनिंग आपको पता चल जाएगा और जब आप फ्लियरंड्सी लाना चाहते हैं अपने अपने अंग्रेजी में तो आपको इसको हर रोज मेंटें करना पड़ेगा ठीक है अगर आपके पास कुछ मीनिन लाप मीन जनरेशन है वो विदाउट एंडरेट फोन तो रहने सकता विदाउट इंटरनेट ने रह सकता तो आप जैसा अगर आपको बुक हाथ में लेने में आलस आ रहा है तो आप जो है वहाप पर इंस्टॉल करके जैसा आप गेम खेल लेते हो कोई वाटसाफ फेस्बुक जैसा यूज कर ले तो इसको भी सिर्फ पाच मिल्टी यूज कर लीजिए को बहुत कमे आएगा बहुत कमे आगा यह जो गूगल ट्रांसलेट का जो ए आप है न यह इतना कारीगर ठरता है अगर आपको इंगलीश के वर्डस पी पता नहीं है अगर आपको इंगलीश के स्पेलि माइक भी दिया है अगर आपके डायरेक्ट माइक में बोल सकते हो कि अगर आपको एक हिंदी में एक जानना है आपको एक हिंदी में यह सेंटेंस है एक वाक्य है उसको आपको इंगलीश में क्या होता है उसको जानना है ठीक है आपको पता नहीं उसको इंगलीश में क्या जैसे मैंने आज सुबह खाना खाया ठीक है for example मैं बहुत सिंपल सा बता देता हूं मैंने खाना खाया मैंने आज दुपेर का खाना खाया ठीक है तो ऐसे आप जाके वहाँ पर बोलोगे उस speaker में तो वह आपको डायरेक्ट सुनेंगा वह speaker फिर capture करेंगा उसको फिर रेकर्ग्यास करेंगा रेकर्नाइस करनेगा अवर डायरेक्ट इंगलिमें त्रांशलेट कर देंगा फिर उसको आप जाके बहर किसे से भी बात कर सकते हूं किakt है कि मैंween mów형 इसका मेनिंग होता है तो यह पका यह है कि मैंने आज दुपेर का खाना खाया तो यह जाकर आगे बात कर सकते हो अगर कोई जांप आइचा आची इक सब्सक्राइब जो अच्छे से अच्छी इंगलिछ बात करता हो इसके साथ जाके आप बात की जिए थेकि तो फिर वो भी और माहीं यह तो थोड़ी बहुति इंग्लिपल लिता है तो वह आपकुछ गल्थी है तो वह आपको करेक्षण कर सकते हो नहीं ठीक दो तो यह बहुत अगर आपको बात भी नहीं करने है बहुत आपको अब पका करना चाहते हो तो ग्लामल आप भी मैंने दिया है वह आप बहुत सारी टेस्ट होती है फ्री में टेस्ट नीजाते है ऑनलाइन एक्जाम्स होते है वह अगर आपको कुछ बेसिक से जो नॉलिज पाना चाहते हो तो उस एप में जाके आप सकते हो तीसरी आप जो है डिक् कानष बीक फोग्स होता है ना तो बहुत कुछ सीख जाते हो अपप Unidos को सुनो लिस्लिंक पावर feito शोस फिर उसके बाद में उसके ऊपर सीमया बाता मुझे मुझे पता करना का याँका तो उसको क्या बोला ता अभी जैसे उसने बोला ता एक्स्प्रेसकरoncesography और तो यह जैसे बहुत से वर्ड से आप जाके सीख सकते हूं तो ऐसे ग्राफ करते हो जैसे ढूंते रहो दूने से भगवान भी मिलता है आपको पता है एक्स्प्लोर करो जैसा मेरा चानल का नामी एक्स्प्लोर एंगे कुछ ना कुछ दूनते रहो सब कुछ मिलेगा आपको ठीक है थोड़ा टाइम लगेंगा लेकिन पक्का मिलती है तो आपको इसके पर वर्क करना है तो दोस्तो जैसना मैंने आज पता आया है इस वीडियो में उतना ही कीजिएगा जो बाकी का जो है उसके बाद में और एक बात बताना जाता हूँ कुछ आपको दिल से नहीं क्या करना है तो एक बात जरूर कीजिएगा जो वो है कि कुछ सेंटेंस होते हैं वो आपको फिर्सली को उसके बादमें अब जो करने बाद उसके ऊपर कॉंसेंट्ररीट करना होता है वह भी時 relevant एक पार क्ञाख करना हो उसके बाद नियुक्ट tapaht करते हो ना मीरर को देखे तो आपको अलग सा confidence आता है वो एक प्राक्टिसिंग हो जाती है आपके उपर मैं वैसे ही करता हूँ रोज मुझे लोग पागल होते हैं बहुत मेरे को बहुत अच्छा लगता है जब मुझे लोग पागल बोलते हैं एडा बोलते क्योंकि मैं उस च तो आप भी थोड़ा पागल बनो और सबसे में बात आपको यह रखना ही नहीं कि मुझे इतनी इंगली चाहती है इतना बात करता हो तो मुझे लोग क्या बोलेंगा यह आपके मन से निकाल देना है पहली बात यह करना है कि हेजिटेशन बिल्कुल नहीं होना कुछ आपको खुद को एक्सप्रेस करो ठीक है दोस्तों तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही इतना भी मैंने बोला उतना रिहर्सल करो अगर कुछ डाउट से तो मेरे कमन बाक्स में बताओ मैं आपको हेल्प करता हूँ और मैं तुरंत रिप्लाय दिता हूँ 247 आपके ल ठीक है दोस्तों तो मैं मिनता आपको नेक्स्ट पार्क टू में इसका जो वास्ट एरिया है जो वास्ट इसका जो कोर्शन है कैसा जो बताओंगा अब इसको थोड़ा डीप में लेके जाओंगा नेक्स्ट वीडियो में तब तक यह जो बेसिक चीज़े हैं यह जो मैंने वाद में आपको प्रिंट करना है उसके बाद में आपको खुच से बात करना है कुछ से बात करना अपने लेंग्वेज होने ठीक है दोस्तों तो यह था बेसिक अगर आप इसको बेसिक जो करते हैं इंगलेश इंगलेशनरी में दस वर्ट पढ़ना रोज का जो रिडिंग बुक्स है उसको थोड़ा-थोड़ा पढ़ना या कुछ आपस में जाओ कुछ आर्टिकल्स पढ़ और वह जो बोलता है कि मैं को अफ्समेंटिक अब हर बार सुनता हो कि और कि क्या बात कर रहा है कैसे कर रहा हूँ उसके तो आप भी सुनिएगा तो दोस्तों यह बहुत लंबा सफर है इंगलिस सीखने का और लेकिन अगर आप पुरी दिल से करते हो तो आपको बहुत छोटा लगता है अगर आप दिल से कुछ भी चीज़ करने जाओ ना बहुत जल्दी मिल जाती है थोड़ा हाड वक्तों करना परते हैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब लगा है इतना पैसा खर्च करो उतना करो सबकुछ हात में हैं अपने हाथ में दूनिया रखकर आप बहर जा रहे हुं तो यह बहुत गलत बात ही तो दोस्तों आज के लिए होप कि आपको यह वीडियो ब भी डिपली कैसे जाते है嗯डय सी कैसे लाती आपको तब एक दिन में तो खशी सी सीख लो उसके बाद में इसको फ्लेट कैसे बनातेfund भूत आंगे वह नमस्त्त दोस्तों आपको नेंस्ट वीडियो में बीडियो देखने के लिए बहुत बहुत चुक्र है दोस्तों